हेलो फ्रेंड्स आज मैं क्रिस्पी मसाला रोटी बनाने वाली हूं उसके लिए मैंने दो रोटियां लिये हैं मैंने इनको ट्रंगल सेप में काट लिया है उसके बाद मैंने कड़ाई में ओईल गरम कर लिया है इसको हम हम मेडियम फ्लेम पर ओईल गरम करेंगे हमारा ओईल गरम हो चुका है हम मैं अपनी रोटियों को डालूंगे इसमें एक रोटि को फ्राय करके रेखती हूं हम मैं सारी रोटियों को एक ही करके डाल दूंगे हम इनको गोल्डन ब्राउन होने तार तलिंगे बच्चों को एक रिस्पी रोटि बहुत पसंद आती है हमारे रोटियां गोल्डन ब्राउन हो चुकी है मैं अब इनको एक पीशू पेपर पर निकालूंगे मैंने इनको एक टिशू पेपर पर निकाल लिया है अब इसमें मैं कस्मेरी मिर्च डालूंगी उसके बाद मैं थोड़ा सा नमक डालूंगी उसके बाद मैं थोड़ा सा चाट मसाला डालूंगी करेंगे अब हमारी क्रिस्पी मसाला रोटी बनकर तयार है यह बहुत टैस्टे लगती है करेंगे लगती हैं